नमस्ते दोस्तों, Aaj Suniye चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye सुप्रसिद्ध कथाकारा मालती जोशी जी की लिखी हुई कहानी जो बीत गई वो बात गई। तो शुरू करें कहानी।
खाना भी अधबीच में ही था कि मोबाइल बज उठा। राजेश ने कुर्ते की जेब में हाथ डालकर मोबाइल निकाला, क्षण भर नंबर का मुआयना किया और फिर असमंजस भरे स्वर में कहा, यस। उधर से शायद पहचानने के लिए इसरार किया गया होगा, क्योंकि राजेश ने कहा, माफ़ कीजिएगा, पहचान नहीं पा रहा हूँ, अपना नाम बताएंगी? उत्तर में जो भी कहा गया हो, उनका स्वर और चेहरा एकदम बदल गया। आजीजी के स्वर में बोले, सॉरी, बहुत दिनों बाद सुन रहा हूँ ना, इसलिए आवाज़ पहचान नहीं पाया। खाना खा रहा हूँ, बस पाँच मिनट में फ़ोन करता हूँ। फ़ोन रख कर उन्होंने हड़बड़ी में थाली में रखी रोटी ख़त्म की और उठ खड़े हुए। ये क्या, चावल नहीं लेंगे? अनु ने पूछा। नहीं यार, आज ऑफिस में ज़बरदस्त नाश्ता हो गया। वो चौरसिया की पार्टी थी ना आज, बेटा हुआ है तो आज दिल खोल कर ट्रीट दी थी उसने। इस तरह की किसी भी पार्टी की बात सुनती है तो अनु पल भर को उदास हो जाती है, पर आज उसे उदास होने का भी मौका न मिला। हाथ धोने के तुरंत बाद ही राजेश ने कहा, जरा पान लेकर आता हूँ, पाँच मिनट रुक जाइए ना, मेरा बस हो ही गया है, समेटा समेटी में लौट कर कर लूँगी। नहीं नहीं, तुम आराम से होने दो, मुझे गर्म रोटी खिलाने के चक्कर में तुम वैसे ही इतनी देर बाद खाना शुरू करती हो। बस तुम इत्मीनान से खाना ख़त्म करो, तब तक मैं पान लेकर आया ही समझो। इसके बाद अनु की भूख भी जैसे मर ही गई। वो हैरान होकर बाहर के दरवाजे को देखती रही, जिसे अभी अभी राजेश उड़का कर गए हैं। खाना खाने के बाद अक्सर वे दोनों पान खाने निकल जाते हैं। दिन भर की आपाधापी के बाद पंद्रह बीस मिनट की ये चहलकदमी उन्हें तरोताज़ा कर देती थी, सारी थकान उतर जाती थी। पर आज राजेश को उसका साथ गवारा नहीं था। अनु ने यंत्रवत टेबल समेटा, खाना उठाकर फ्रिज में रखा, रात के लिए पानी की बोतलें भर लीं, बेड कवर हटाकर बिस्तर ठीक कर लिए। राजेश तब भी नहीं लौटे। उसका मन हुआ सुबह के लिए सब्जी काट कर रख ले, पर अब उसका सारा उत्साह चुक गया था। हारी थकी सी हॉल में आकर बैठ गई। टीवी देखने का भी मन नहीं हुआ। राजेश कोई पौन घंटे बाद लौटे। अनु को देखते ही जैसे उन्हें कुछ याद आ गया। सॉरी यार, पान लाना तो भूल ही गया। पान लाने गए थे और वही भूल गए। अनु ने हल्का सा कटाक्ष किया। अरे एक सज्जन मिल गए थे, पूरा आधा घंटा खा गए, चलो दोबारा चलते हैं। नहीं अब रहने दीजिए, थक जाएंगे, वैसे भी दस बज रहा है, कल छुट्टी थोड़ी ही है। राजेश ने फिर आग्रह नहीं किया। बिस्तर पर लेट तो गए थे, पर दोनों की आंखों में नींद नहीं थी। एक दूसरे से अपनी बेचैनी छुपाते हुए दोनों रात भर करवटें बदलते रहे। आखिरकार अनु से नहीं रहा गया, बोली, सुनिए, ये मत सोचना कि मैं आपकी जासूसी कर रही हूँ, पर आपको इस कदर बेचैन देखकर पूछना पड़ रहा है, रात को वो किसका फ़ोन था?
राजेश कुछ देर अनु को देखते रहे, फिर घुटी सी आवाज़ में बोले, रंजना का। लेकिन लेकिन वो तो कहीं बाहर है ना, माँ जी ने बताया था। हाँ शायद ऑस्ट्रेलिया में है, पर घर तो उसका यहीं है ना। घर तो यहीं है मतलब यहाँ अक्सर ही आती होगी। क्या पता शायद फ़ोन भी करती रही हो, पर ऐसा होता तो राजेश उसकी आवाज़ फ़ौरन पहचान लेते। उन्होंने कहा भी तो था, अरसे बाद सुन रहा हूँ, इसलिए आवाज़ पहचान नहीं पाया। यूँ फ़ोन करने को तो इंसान बाहर से भी कर सकता है, उसके लिए भारत आना ज़रूरी थोड़े ही है, पर शायद उसके पास नंबर नहीं होगा, नहीं तो ज़रूर करती। आज से छः सात साल पहले मोबाइल का इतना चलन नहीं था, कम से कम राजेश के पास तो सेलफोन नहीं ही था। उसे आपका नंबर कहाँ से मिला? उसने पूछा, पर उसे उत्तर नहीं मिला। एक बार रंजना के फ़ोन की बात बता देने के बाद राजेश एकदम तनाव मुक्त हो गए थे और नींद की आगोश में चले गए थे। अनु लेकिन बहुत देर तक सो नहीं पाई। छः साल का उसका वैवाहिक जीवन समस्याओं से भरा हुआ ही रहा है, पर इस तरह का तनाव वो पहली बार महसूस कर रही थी। अलस सुबह आंख लगी ही थी कि महरी ने घंटी बजा दी। फिर तो कुछ सोचने का समय ही नहीं रहा। रोज की तरह घड़ी से तालमेल बिठाते हुए वो काम में जुट गई। राजेश को उसने साढ़े आठ बजे तक सोने दिया। उसके बाद बेमन से ही सही जगा दिया। वैसे भी अपने सारे काम वे धीरे धीरे ही कर पाते हैं। ऑफिस के लिए निकलते हुए राजेश ने कहा, शाम को लौटने में देर हो सकती है, चिंता मत करना। कोई मीटिंग है? हाँ, रंजना के साथ। तो घर पर ही बुला लेते ना, उसने बड़प्पन जताया। घर पर शायद वो कंफर्टेबल फील ना करे, उससे ज़्यादा शायद आप अनकंफर्टेबल हो जाते, उसने कहना चाहा पर नहीं कहा। राजेश जैसे उसके मौन प्रश्न का उत्तर देते हुए बोले, वो कुछ ज़रूरी बात कहना चाहती है जो शायद यहाँ कहना संभव नहीं होगा। अनु ने हंसते हुए व्यंग किया, कल पचास मिनट बात होती रही फिर भी ज़रूरी बात छूटी गई। तुम क्या सोचती हो, पचास मिनट में उसी से बात कर रहा था? हमारी बात तो एक ही मिनट में ख़त्म हो गई थी कि कल कहाँ मिलना है। फिर फिर क्या बहुत अपसेट हो गया था मैं। यूं ही निरुद्देश्य सड़क नापता रहा। जब पैरों ने जवाब दे दिया तब घर वापस लौटा। पर जब कोई बात ही नहीं हुई तो इतना अपसेट क्यों रहे? वो मेरा पहला प्यार था अनु, और इतने दिनों बाद अचानक उसका फ़ोन आया। खैर मैं चलता हूँ, दस बीस हो रहा है, कहते हुए बाहर निकल गए। अपने पीछे उन्होंने दरवाज़ा उड़का दिया। अनु सुन्न होकर सीढ़ियों पर उनके जूतों की विशिष्ट पहचान सुनती रही। हर पदचाप के साथ उसके कानों में एक ही वाक्य टकरा रहा था, वो मेरा पहला प्यार था अनु। तैयार तो उसे भी होना था, पर वो जैसे तन और मन दोनों से निढाल हो गई थी। ऐसी मना स्थिति में विद्यार्थियों को इतिहास क्या पढ़ाएगी खाक। पड़ोस की लता के हाथ उसे कॉलेज में सिक नोट भेज दिया और सोफे पर पसर कर वो अतीत के गलियारों में घूमने लगी। उन दोनों पापा जीवन मृत्यु के बीच झूल रहे थे और शतायु नर्सिंग होम में भर्ती थे। यूँ तो उस मंजिल पर सब सीरियस पेशेंट्स ही थे, पर बगल वाले कमरे में जो पेशेंट था, डॉक्टर्स अक्सर उसकी चर्चा किया करते थे। कहते थे कि ये आदमी शायद ही कभी अपने पैरों पर खड़ा हो पाएगा। कम से कम साल भर तो उसे बिस्तर पर रहना ही है और कोई आधा दर्जन ऑपरेशन से गुजरना है, तब शायद कोई चमत्कार हो पाए। अनु सुनती और अकारण उसका मन उस अपरिचित व्यक्ति के प्रति सहानुभूति से भर उठता। यूँ तो माँ दिन भर पापा के पास बनी रहती थी, फिर भी अनु या भाई लोगों में से कोई ना कोई वहाँ रहता। ये ज़रूरी था, क्योंकि हर दो तीन घंटे बाद डॉक्टर्स राउंड पर आते थे और हर पंद्रह मिनट बाद सिस्टर्स एक पर्ची पकड़ा देती थी। ये सब माँ के वश का नहीं था। एक बार ऐसी एक पर्ची लेकर उस सीढ़ियों के नीचे जा रही थी कि उसने देखा बगल वाली आंटी जी लिफ्ट के पास खड़ी हैं। उसने पास जाकर कहा, आंटी आज लिफ्ट बंद है, मेंटेनेंस हो रहा है, ये देखिए ऊपर लिखा है। हे भगवान! आंटी ने सीढ़ियों की ओर देखा, ये पहाड़ चढ़ने उतरने में तो मुझे आधा घंटा लग जाएगा, राजू बिल्कुल अकेला है, लाइए मैं ला देती हूँ, मुझे अपनी भी दवाइयाँ लानी ही हैं। महिला ने कृतज्ञ भाव से उसे देखा और पर्ची पकड़ा दी। मेडिकल स्टोर एकदम ग्राउंड फ्लोर पर था। दो मंजिल उतरते उतरते अनु भी हाँफ गई थी। आंटी की तो पता नहीं क्या हालत होती। बगल वाले दरवाजे पर हल्की सी दस्तक देकर वो भीतर गई। आंटी को बचे हुए पैसे और गोलियाँ पकड़ाते हुए उसने पलंग पर लेटे उस व्यक्ति को देखा। हे भगवान, सिर से पांव तक पट्टियों से जकड़ा वो व्यक्ति क्या जीवित रह पाएगा? सिर पर पट्टियां थीं, एक पांव प्लास्टर में झूल रहा था, एक हाथ भी। वहां खड़े रहना उसके लिए दूभर हो गया। वो बाहर आई तो आशीर्वादों की झड़ी लगाते हुए आंटी जी भी बाहर आ गईं। उन्होंने पापा के बारे में पूछताछ की, उनकी दीर्घायु की कामना की। अनु ने पूछा, आप अकेले इन्हें संभालती हैं, घर पर और कोई नहीं है? इनसे बड़े दो हैं, एक बेंगलोर में, दूसरा कलकत्ते में। दोनों ही आए थे, पर नौकरी चाकरी छोड़कर कितने दिन रहते। ये बीमारी तो अभी लंबी चलेगी। इसके दोस्त बीच बीच में आकर देख जाते हैं, कुछ काम हो तो कर जाते हैं, पर पराए बच्चों पर कितना भार डाला जा सकता है। आपके बेटे बारी बारी से आते तो अच्छा रहता। ऐसा कहाँ होता है बेटा, एक्सीडेंट का सुनकर तो सभी दौड़ पड़े थे। उस समय तो ऐसा लगा था कि बोलते बोलते वे चुप हो गई। कौन वह अपने मुंह से बेटे की मृत्यु की आशंका व्यक्त करेगी। आंटी जी, आपको जब भी कुछ मंगाना हो, दवाई, चाय, फल फूल, हमें कह दीजिएगा। यहाँ तो कोई ना कोई रहता ही है, मैं या भैया लोग, किसी से भी निसंकोच कह दिया कीजिए। इसके बाद दो तीन बार आंटी जी ने उसकी सेवा का भी लाभ उठाया, पर यह सिलसिला ज़्यादा दिन नहीं चल सका। पंद्रह दिन कोमा में रहने के बाद एक दिन पापा ने हमेशा के लिए आंखें मूंद ली। सारा परिवार शोक सागर में डूब गया। माँ तो पछाड़े खा रही थी, अनु की भी सिसकियाँ बंद नहीं हो रही थी, पर उस समय उसके आंसू पूछने वाला कोई नहीं था। भाभियाँ माँ को संभाल रही थी और भाई लोग अगले इंतजाम में जुट गए थे।
उस समय आंटी जी ने ही उसे छाती से लगा लिया था। उनके गले लगकर वो खूब रो ली थी। उसकी पीठ पर ममता से हाथ फेरते हुए उन्होंने कहा, उसकी मर्जी के आगे किसी का वश नहीं चलता बेटा, बस यही समझकर सब्र कर लो कि वे अपने कष्टों से मुक्ति पा गए हैं। एक क्षण भर को तो उसे इतना गुस्सा आया कि कह दे, ईश्वर करे आपका बेटा भी अपने कष्टों से मुक्ति पाले। पर गनीमत थी कि शोक की उन घड़ियों में भी उसका विवेक जागृत था। जानती थी कि अठहत्तर वर्ष के पापा से छब्बीस वर्ष के राजेश की कोई तुलना नहीं थी। पापा अपनी ज़िंदगी जी चुके थे, दुनिया देख चुके थे, एक अनु की शादी को छोड़कर वो अपनी सारी जिम्मेदारियां पूरी कर चुके थे। पर ये राजेश तो भाइयों की कृपा से पढ़ लिख कर अभी अभी अपने पैरों पर खड़ा हुआ था। माँ के लिए खुशियाँ सजोने का सपना ही देख रहा था कि नियत ने उसके पैरों के नीचे से ज़मीन ही खींच ली थी। पापा की मृत्यु के बाद जीवन में एक शून्य सा भर गया था। माँ अपने दुख में डूबी हुई थी। बावन तिरपन वर्षों का साथ था और अब एकाएक वे अकेली हो गई थी। भाभियाँ अपनी गृहस्थी में व्यस्त थीं। खाली समय में वे माँ का मन बहलाने का प्रयास करती। भाई लोग फिर काम में जुट गए थे। पापा की बीमारी में और बाद के कार्यक्रमों में काम का बहुत नुकसान हो गया था। तेरही आदि के बाद दीदी लोग भी अपने अपने घर लौट गई थी। अपने जीवन में आई इस रिक्तता को उसे अकेले ही भोगना था, क्योंकि उसकी ओर ध्यान देने की किसी को भी फुर्सत नहीं थी। उसका दुख बटाने वाला कोई भी नहीं था। दो साल पहले पापा को इस गंभीर बीमारी ने न पकड़ा होता तो शायद वो भी अपने घर बार की हो गई होती। परिवार से छिटक कर यूँ अपने में ही विसूरती ना होती। पापा को उसका नौकरी करना पसंद नहीं था, इसलिए एमए के बाद वो घर बैठ गई थी। पापा की बीमारी से उसकी शादी की बात टलती रही थी और अब तो शायद साल डेढ़ साल तक कोई इस बारे में सोचेगा भी नहीं। माँ अपने दुख से उबरेंगी, भैया को उनका फ़र्ज याद दिलाएंगी, तब शायद कुछ हो पाएगा। वो चुपचाप वांटेड के कॉलम्स देखती रही और एक दिन उसे एक प्राइवेट कॉलेज में नियुक्ति मिल गई। वेतन स्कूल जैसा ही था, पर नाम कॉलेज का था, इसलिए वो खुश थी। खुश इसलिए भी कम से कम अब कुछ घंटों के लिए घर के दम घोटू वातावरण से छुट्टी मिलेगी, कुछ नए लोगों से परिचय होगा। खुश इसलिए भी थी कि अब छोटे मोटे खर्च के लिए भाइयों के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा। पापा से वो हर तरह की जिद कर लेती थी और वो पूरी भी होती थी, पर भाइयों से मांगते झिझक होती थी। उसे नौकरी करते तीन चार महीने हो चले थे। एक दिन कॉलेज से लौटते हुए देखा अस्पताल वाली आंटी झोला उठाए चली जा रही हैं। झोला भारी रहा होगा क्योंकि वे बार बार हाथ बदल रही थी। उसने गाड़ी ठीक उनके सामने जाकर रोक दी। वो एकदम चौंक गई, पर दूसरे क्षण उनका चेहरा परिचित मुस्कुराहट से भर उठा। अनुपमा बेटी, कैसी हो? मैं ठीक हूँ, आप कहाँ जा रही हैं? घर जा रही हूँ, थोड़ा सामान लेना था। साग भाजी तो दरवाजे पर आ जाती है, पर बाकी सामान के लिए बाजार का मुंह देखना ही पड़ता है। राजेश जी ठीक हैं?
ठीक इतनी जल्दी क्या होंगे, बस घर आ गए हैं। नर्सिंग होम भी कितने दिन रहते। पिछले महीने एक ऑपरेशन हुआ था, तब आठ दिन रह लिए थे। अगले महीने एक आखिरी ऑपरेशन है। पहले वाले में मझला आ गया था, इस बार बड़का आएगा शायद। उनकी आवाज़ बेहद थकी सी लग रही थी। थकान शायद बोझ की वजह से हो या खड़े रहने के कारण, मानसिक तनाव तो रहा ही होगा। आंटी आइए आपको घर छोड़ दूँ, स्कूटी पर तो बैठ लेंगी ना? लाइए झोला मुझे दीजिए और आराम से बैठ जाइए। घर ज़्यादा दूर नहीं था। इत्मीनान से गाड़ी चलाते हुए अनु ने उन्हें पाँच मिनट में पहुंचा दिया। गाड़ी से उतरकर उन्होंने ताला खोला तो उसे आश्चर्य हुआ। फिर अगले ही क्षण उसे एहसास हुआ कि घर पर जो व्यक्ति है वो क्या इनके लिए दरवाज़ा खोल सकता है? ताला तो लगाना ही था। उनका सामान उठाकर भीतर रखते हुए उसने इजाज़त चाही तो वो बोली, वाह ऐसे कैसे चली जाओगी, बिना चाय पिलाए जाने थोड़े ही दूंगी। आंटी ने उसके लिए कुर्सी खींच दी, लाइट जला दी और बेटे से पूछा, राजू तू भी चाय लेगा ना? दे दो। सपाट सा उत्तर आया। अनु ने उत्तर की दिशा में देखा। वो व्यक्ति अब भी लेटा ही हुआ था, पर अब उसका चेहरा पट्टियों से ढका हुआ नहीं था। केवल माथे पर और ठोड़ी पर दो चिपकियां थीं। पाँव का प्लास्टर भी निकल गया था और हाथ भी बंधन मुक्त थे। आंटी चाय लेकर आई तो उनका सहारा लेकर वो भी बैठ गया। इस बार उसका चेहरा ध्यान से देखा और पता लगा कि आदमी सुदर्शन है। चाय पीते हुए आंटी उसी की तारीफ करती रही कि कैसे नर्सिंग होम में भी मदद करती रही थी और आज कैसे अपना रास्ता छोड़कर उन्हें घर तक छोड़ने आई है। अनु को तो संकोच ही होने लगा। किसी तरह चाय ख़त्म करके उसने कहा, आंटी मैं चलूँगी अब, ये कप कहाँ रखूँ? अरे वाह, तुम क्यों रखोगी? आंटी तीनों कप उठाकर अंदर ले गईं। अनु जाने को मुड़ी ही थी कि कानों से एक शब्द टकराया, थैंक्स। उस शब्द से कृतज्ञता जैसे छलकी पड़ रही थी। उसके चेहरे से साफ जाहिर हो रहा था कि माँ के प्रति उसकी सदाशयता से वो अभिभूत हो गया है। उसके बाद तो जैसे ये अनु का नियम ही हो गया। वो हर दो चार दिन बाद कॉलेज से आते जाते उस घर में झांक लेती, उनके ज़रूरी काम निपटा देती, कभी आंटी को बैंक ले जाती, कभी उनके साथ जाकर किराने का सामान ले आती या कभी खुद ही हफ्ते भर की सब्जी लाकर डाल जाती। एक बार आंटी ने दबी जबान से कहा कि बेटा बिस्तर पर पड़े पड़े बोर हो जाता है, टीवी भी बेचारा कितना देखेगा, दोस्त भी अब पहले की तरह बार बार नहीं आते, उन लोगों की भी गृहस्थी है, नौकरी धंधा है, कुछ किताबें मिल जाती तो उसका समय कट जाता। कहने भर की देर थी कि अनु ने लाइब्रेरी और बुक स्टॉल पर धावा बोल दिया। घर में पुस्तकों का और पत्रिकाओं का ढेर लगा दिया। उसे अंग्रेजी लेखकों की ज़्यादा जानकारी नहीं थी। राजेश से ही लिस्ट लेकर वो दर्जन भर अंग्रेजी उपन्यास खरीद लाई। राजेश को बहुत संकोच होने लगा तो बोली, इसी बहाने मैं भी पढ़ लूँगी, अब तक मैंने एक भी अंग्रेजी नॉवेल नहीं पढ़ी है, कहते भी शर्म आती है। उस घर में वो इतना रच बस गई कि राजेश के अंतिम ऑपरेशन के दिन पूरे वक्त आंटी के साथ शतायु में बैठी रही। राजेश के बड़े भाई बेंगलोर से आए थे। उन्होंने तो पूछ ही लिया, ये लड़की कौन है, रंजना?
रंजना, आंटी के मन का सारा तिरस्कार उनके स्वर में उतर आया था। राजू के एक्सीडेंट के बाद एक बार झांकने भी नहीं आई है। इसका दोस्त त्रिलोकी बता रहा था कि उसकी तो शादी भी हो गई है, कहीं बाहर जाकर की है। उस दिन पहली बार रंजना का नाम सुना था, उसके बारे में जाना था। सब कुछ सुनने के बाद उसका मन करुणा से भर उठा था। बार बार यही लगता रहा कि तन मन से लहूलुहान ये व्यक्ति जी कैसे गया। शायद माँ की ममता ही उसे थामे रही होगी, नहीं तो वो कब से मृत्यु का वरण कर लेता। कॉलेज से लौटकर अब वो नर्सिंग होम जाने लगी थी। मुश्किल से तीन दिन बीते होंगे कि एक दिन बड़े भैया ने अचानक पूछ लिया, तुम्हारी कोई सहेली बीमार है क्या? नहीं तो फिर शतायु क्यों गई थी? चतुर्वेदी अंकल बता रहे थे। चतुर्वेदी अंकल पापा के कलीग रहे हैं और ठीक नर्सिंग होम के सामने रहते हैं। पापा की बीमारी में उनके घर का बहुत सहारा रहा। माँ का नहाना धोना तो वहीं होता था, पर चतुर्वेदी अंकल क्या दिन भर खिड़की पर ही बैठे रहते हैं और इतनी दूर से लोगों को पहचान भी लेते हैं? तुमने बताया नहीं कौन बीमार है? भैया पूछ रहे थे। बड़ी मुश्किल से अनु भैया को राजेश के बारे में समझा सकी। अस्पताल के संदर्भ से उन्हें याद तो आ गया, पर फिर भी ये समझ में नहीं आया कि अनु को उसके ऑपरेशन की सूचना किसने दी। कभी कभार आंटी के पास चली जाती हूँ मैं, कॉलेज के रास्ते में ही पड़ता है ना। बड़े भैया फिर कुछ नहीं बोले, पर उनके चेहरे से साफ झलक रहा था कि ये सब उन्हें अच्छा नहीं लगा है। उनके और चतुर्वेदी अंकल के डर के मारे फिर वो नर्सिंग होम भी नहीं जा पाई, पर मन में एक बेचैनी, एक छटपटाहट बनी रही। और ईमानदारी से जब उसने अपने मन का मुआयना किया तो पता चला ये छटपटाहट सिर्फ आंटी के लिए नहीं है, उनके बेटे के लिए भी है, बल्कि बेटे के लिए ही है। तब अपने आप से ही वो इतना डर गई कि उसके सामने भैया का डर भी फीका पड़ गया। आठ दस दिन उसने उधर का रुख ही नहीं किया। फिर एक दिन डरते डरते नर्सिंग होम फ़ोन किया तो पता चला कि राजेश दो दिन पहले डिस्चार्ज हो गया है। घर जाने की तीव्र इच्छा हो रही थी, पर उसने मन को मजबूती से थामे रखा। फिर इसी तरह पंद्रह दिन और निकल गए और तब उसने मन के आगे घुटने टेक दिए। एक बार फिर उस घर की घंटी बजा दी। हमेशा की तरह दरवाज़ा देर से खुला। अनु जानती है कि आर्थराइटिस के कारण आंटी तेज़ी से चल नहीं पाती, लेकिन दरवाज़ा जब खुला तो वो आश्चर्य से अवाक रह गई। वॉकर के सहारे राजेश सामने खड़े थे। What a pleasant surprise, वो अचानक बोल उठी। ये बात तो मुझे कहनी चाहिए थी, राजेश ने एक उदास हंसी के साथ कहा। फिर कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा, बैठिए। अनु बैठ गई। धीरे धीरे चलकर राजेश भी अपने बिस्तर पर जाकर बैठ गए। कहा, माँ आपको बहुत याद कर रही थी। सिर्फ माँ? मतलब वो प्लेजेंट सरप्राइज वाली बात झूठी थी? राजेश हंस दिए। सारा घर आपको याद कर रहा था। That's fine. By the way, aunty कहाँ है? बाजार गई हैं। सॉरी, मैं इतने दिनों तक आ नहीं सकी। दरअसल इसमें सॉरी कहने जैसा क्या है, आपकी अपनी व्यस्तताएं हैं, उसमें से थोड़ा समय आप हमें देती हैं, वी आर ग्रेटफुल.
आपका धन्यवाद ज्ञापन हो गया हो तो मैं चलूं। वो उठ खड़ी हुई। माँ के आने तक तो रुकिएगा, नहीं तो उसे बहुत बुरा लगेगा। वो पुनः बैठ गई। इस बार उसका ध्यान पलंग पर रखी चौकी की ओर गया। ये क्या रामायण पढ़ रहे हैं? तो क्या करूं, मेरी होम डिलीवरी लाइब्रेरी तो बंद हो गई ना। वो फिर सॉरी कहने को थी कि उन्होंने कहा, अब उंगलियां थोड़ा काम करने लायक हो गई हैं, तो दोस्तों से कहकर कुछ अकाउंट्स का काम मंगवा लिया है। सिर्फ उपन्यास पढ़कर तो ज़िंदगी नहीं कट सकती ना। उनके स्वर में हल्का सा विषाद था। अनु का मन सजल हो आया। काश मैं इस काम में आपकी कुछ मदद कर सकती, but it is all Greek and Latin for me. तभी दरवाजे पर ऑटो रुकने की आवाज़ आई। अनु दौड़कर दरवाजे तक गई। सामान से लदी फदी आंटी ऑटो से उतर रही थी। अनु ने लपक कर उनके हाथ से दोनों तीनों झोले ले लिए और किचन में रखाई। लौटते हुए एक गिलास ठंडा पानी भी लेती आई। आंटी को कुर्सी में बैठाकर उसने उनके हाथ में गिलास थमा दिया। गिलास हाथ में लिए आंटी तृप्त भाव से उसे निहारती रहीं, नज़रों से ही उसे दुलारती रहीं, असीसती रहीं। उस स्नेह वर्षा में भीगती हुई वो पुलकित होती रही। इसके बाद उस घर के चक्कर फिर शुरू हो गए। इस बार तो जैसे नित्य नियम ही हो गया था। उस घर की वो जैसे स्थायी सदस्य बन गई थी। वो घर जैसे उसकी प्रतीक्षा में आंखें बिछाए रहता था। उसने रोज़ अनुभव किया था कि उदास और सोया हुआ ये घर उसके जाते ही गुलजार हो उठता था। चौबीसों घंटे वो अपनी ही दुनिया में खोई रहती थी, इसीलिए उसे पता ही न चला कि उसके क्रियाकलापों पर भी किसी की नज़र है। इस बार घर वाले बहुत चौकस थे और उनके पास राई रत्ती खबर पहुंचती थी। एक दिन जब वो घर पहुंची तो बड़े भैया ने उसे आड़े हाथों लिया, तुम दिन भर वहाँ माथुरों के यहाँ क्यों घुसी रहती हो? एक क्षण को तो सकपका गई, पर घबराई नहीं। क्रुद्ध आवाज़ में बोली, दिन भर तो मैं अपनी नौकरी पर जाती हूँ। हाँ, आते जाते उन लोगों का एक आध काम कर दिया तो क्या गुनाह हो गया? माँ इन दोनों एकदम विरक्त सी हो गई थी, पर इस बार वो भी बोली, कुंवारी लड़कियों का इस तरह घर घर डोलना क्या अच्छा लगता है? छोटा भाई बोला, वो बुढ़िया इसे इमोशनली ब्लैकमेल कर रही है। और वो तुनक कर बोली, भैया बड़ों के बारे में इस तरह बात की जाती है? तो अब बात करने का तरीका मुझे तुमसे सीखना होगा। माँ ने भी कहा, वो क्या गलत कह रहा है? आखिर उन लोगों के लिए तुझे इतना दर्द क्यों है? कौन लगते हैं वे तुम्हारे? बड़े भैया बोले, चार लोगों के बीच उठना बैठना तो हमें पड़ता है, सौ तरह की बातें होती हैं, किस किस का मुंह पकड़ेंगे? पता नहीं उस समय अनु में कहाँ से इतनी शक्ति संचारित हो गई। निर्णायक स्वर में बोली, उन लोगों को मेरी ज़रूरत है, मैं वहाँ जाना तो नहीं छोड़ सकती। आप लोगों को बदनामी का इतना ही डर है तो मेरी शादी वहाँ कर दीजिए। उसकी बात पूरी भी ना हो पाई थी कि एक झन्नाटेदार तमाचा उसके गाल पर पड़ा। वो तो भाभी ने बड़े भैया का हाथ पकड़ लिया, नहीं तो उसकी पता नहीं क्या गत बनती। छोटा बोला, अब तो बिल्कुल साबित हो गया है कि उन लोगों ने इसे हिप्नोटाइज कर दिया है।
आठ दस दिनों तक घर जैसे बारूद के ढेर पर बैठा था। हर क्षण विस्फोट की आशंका बनी रहती थी। साम, दाम, दंड, भेद, भाइयों ने सब उपाय करके देख लिए, पर वो अपनी जिद पर अड़ी रही। आखिर माँ ने ही दो टूक फैसला सुना दिया। उसकी किस्मत में लंगड़ा लूला ही लिखा है तो यही सही, कर दो विदा। यहाँ जितने दिन रहेगी हमारा ही खून जलाएगी। इस घर का तूफान कुछ थमा तो उस घर में भूचाल आ गया। वे लोग तो एकदम हक्के बक्के ही रह गए। शारीरिक, आर्थिक, मानसिक सभी रूपों में वो पक्ष अक्षम था। केवल भावनात्मक रिश्तों के सहारे तो जिंदगी नहीं चलती। पर अनु ने देवदास के पारू की तरह साफ कह दिया, अब ये मेरी प्रतिष्ठा का प्रश्न है। आप लोग अगर पीछे हट गए तो मेरे पास आत्महत्या के सिवा कोई उपाय नहीं रह जाएगा। देवदास ने कहा, वैसे तो ये शादी भी एक तरह से आत्महत्या ही है, पर कम से कम इसमें हमें हत्या का पाप तो नहीं लगेगा। माँ जी तो एकदम गदगद ही हो गई थी। उनके मन की सुप्त इच्छा अप्रत्याशित रूप से फलीभूत हो रही थी। उन्होंने फौरन बेटों को खबर की, वे सपरिवार दौड़े चले आए। आनन फानन एक मुहूर्त निकलवाया गया और एक अत्यंत सादे समारोह में तुरंत फुरत शादी निपटा दी गई। सादा समारोह इसलिए कि कन्या पक्ष को कोई उत्साह नहीं था। तुरंत फुरत इसलिए कि दूल्हे राजा की स्थिति ऐसी नहीं थी कि शादी के सारे रस्मों रिवाज पूरे कर सकें। कन्या पक्ष जितना दुखी था, वर पक्ष उतना ही खुश नजर आ रहा था। अनु के छोटे भाई ने कहा, खुश क्यों नहीं होंगे, उनकी तो लॉटरी लग गई है। वहाँ ऊपर हमारे पिताश्री की आत्मा जरूर कलप रही होगी, हमें श्राप रही होगी। ये सब कुछ इतनी जल्दी हो गया कि अनु को कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला। शादी की हड़बोंग से जब कुछ निजात मिली तब उसे समझ में आया कि उसके सामने जिम्मेदारियों का, समस्याओं का एक पहाड़ खड़ा है। इन समस्याओं को उसने खुद ही न्योता था, इसलिए शिकायत की गुंजाइश ही नहीं थी। इस विवाह से एक बात अच्छी हुई कि राजेश का खोया हुआ आत्मविश्वास लौट आया। उनमें जीने की, कुछ करने की इच्छा जाग उठी। अकाउंट्स में तो वे कुशल थे ही। जिस फर्म का काम उनका दोस्त घर पर लाकर देता था, उस फर्म ने उन्हें बाकायदा नियुक्त कर लिया। उन्हें लाने ले जाने की व्यवस्था भी कर दी। पूरी तरह ठीक होने में उन्हें दो साल लग गए, फिर भी उसे पूरी तरह ठीक होना नहीं कहा जा सकता। बायां पैर आधा इंच छोटा हो गया था, इसलिए बाहर जाते समय उस पैर में मोटे तले का जूता पहनना पड़ता था। बंद गले का स्वेटर या कुर्ता पहनने में मुश्किल होती थी, क्योंकि बायां कान कटपट्टी से ऊपर जाता ही नहीं था। काम करते करते उंगलियां एकदम अकड़ जाती थीं। अनु ने उनके सभी पाजामों में इलास्टिक डालकर रखा था। उनकी टाई की नॉट भी वही बांधती थी। इसमें रोमांस कम और मजबूरी ज़्यादा थी। फिर भी शादी के दो साल बीतते न बीतते गाड़ी पटरी पर आ लगी थी। दो साल तक तो माँ जी सब्र किए रहीं, पर अब उन्होंने नन्हे मेहमान के लिए इसरार करना शुरू कर दिया। अनु ने साफ कह दिया, दो दो बच्चों को संभालना मेरे वश का नहीं है।
माँ जी ने कहा, तुमसे कौन कह रहा है तुम मेरे बेटे को संभालना, मैं तुम्हारे वाले को संभाल लूँगी। बात सिर्फ सास संभाल की नहीं थी, घर का आर्थिक ढांचा अभी इतना मजबूत नहीं हुआ था। दोनों नौकरी कर रहे थे, पर एक और नया खर्च उठाने की क्षमता अभी उनमें नहीं थी। घर छोटा पड़ रहा था, इसलिए किराए वाला भाग भी खाली करवा लिया था। सीधे सीधे ढाई तीन हज़ार महीने का घाटा हो गया था। भाई लोग दो साल तक लगातार पैसे भेजते रहे थे, अब उन लोगों को भी विनम्रता पूर्वक मना कर दिया था। आखिर उनके भी बच्चे थे, गृहस्थी थी, और फिर कलकत्ता और बेंगलोर जैसे शहरों की महंगाई। अब शादी के पाँच साल हो गए हैं, स्थिति अच्छी नहीं, बहुत अच्छी हो गई है। राजेश ने अपनी गाड़ी भी ले ली है। नए मेहमान की आमद टलती ही जा रही है, क्योंकि जिन्हें सबसे ज़्यादा उत्साह था वो ही इतनी लंबी प्रतीक्षा नहीं कर सकी। ये एक टीस अनु के मन में हमेशा बनी रहेगी। राजेश को लौटने में कोई दस बज गए थे। उन्होंने फ़ोन कर दिया था, इसलिए उसने खाने के लिए प्रतीक्षा नहीं की। वे लौटे तो अनु ने इतना भर पूछा, दूध लेंगे? हाँ, एक कॉफ़ी बना दो। वो कॉफ़ी बना कर लाई, तब तक वो कपड़े बदल कर टीवी के सामने बैठ गए थे। एक कप उन्हें थमाने के बाद अपना कप लेकर वो भी पास में बैठ गई। कॉफ़ी पीते हुए बड़े सहज भाव से पूछा, खाना कहाँ खाया? कोई रंगोली नामक रेस्टोरेंट है, मैंने तो पहली बार ही देखा। नया है शायद, इसलिए भीड़ भी कम थी। तभी तो उसका चुनाव किया गया होगा, अनु ने सोचा। फिर बोली, हाउ वाज द मीटिंग? ठीक ही रही, मैं तो श्रोता की हैसियत से ही गया था, जो कुछ कहना था उसे ही कहना था। पूरे समय वही बोलती रही। इतने सालों का पूरा कच्चा चिट्ठा सुना गई। बहुत बहादुर लड़की है, मैं तो दाद देता हूँ। जब छोड़ने का मन हुआ तो एक झटके से सब कुछ छोड़कर चली आई, बच्चों का भी मोह नहीं हुआ। वाह, क्या बहादुरी है, अनु ने मन में सोचा। फिर कसैले स्वर में पूछा, ये बहादुरी उस समय कहाँ गई थी जब किसी को उसकी सख्त ज़रूरत थी? अरे उसके पापा बड़े खूंखार किस्म के आदमी थे, उसे स्मगल करके सीधे ऑस्ट्रेलिया ले गए और वहाँ उसकी शादी करवा कर ही दम लिया। वे जिंदा होते तो शायद आज भी वो हिम्मत नहीं कर पाती। अनु का स्वर और कसैला हो आया। बोली, मेरे पापा तो नहीं थे, पर आप क्या सोचते हैं कि मेरे सिर पर कोई नहीं था? मेरे घर वालों ने क्या मुझे छुट्टा छोड़ दिया था? आप क्या जाने कि आपकी वजह से मुझे क्या क्या सुनना पड़ा है, सहना पड़ा है। तुमने कभी बताया नहीं। आपको तो ये भी पता नहीं होगा कि मेरे दोनों भाई आपकी माँ को क्या क्या सुना गए थे। माँ ने कभी नहीं बताया। क्या बताती, उस समय तो हम दोनों ही आपके जख्मों को सहलाने में लगी हुई थी और एक नया जख्म देने की इच्छा नहीं थी। उसके बाद कोई कुछ नहीं बोला। अनु ने एक और रात आंखों में काट दी। बाद के दो तीन दिनों तक रंजना ही उसके दिल और दिमाग पर छाई रही। वो राजेश का बड़ी बारीकी से निरीक्षण करती रही थी, पर उसे उनके व्यवहार में कोई परिवर्तन नजर नहीं आया। वो खुद लेकिन इतनी तटस्थ नहीं रह पाई थी। एक दिन उसने ही पूछ लिया, उस दिन आप रंजना की बहादुरी की दाद दे रहे थे। क्या घर बार छोड़ना इतनी बहादुरी का काम है? शायद, क्योंकि पुरुष होते हुए भी इतनी हिम्मत मैं कभी नहीं जुटा पाऊंगा। क्यों? वो हंस दिए। क्योंकि मैं तुम्हारे उपकारों तले गले गले तक डूबा हुआ हूँ। उसे बिल्कुल भी हंसी नहीं आई। गंभीर स्वर में बोली, प्रेम में ये उपकार की भाषा कहाँ से आ गई? माफ़ करना अनु, हमारी शादी में प्रेम कहीं दूर दूर तक नहीं था। तुम्हारी तरफ से थी सहानुभूति और मेरी तरफ से थी कृतज्ञता। देखिए, आप सिर्फ अपनी बात कहिए, मेरी ओर से दलील देने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसका स्वर असाधारण रूप से कठोर हो गया था। और एक बात अच्छी तरह जान लीजिए, सहानुभूति में सिर्फ सेवा हो सकती है, सहानुभूति में कोई शादी नहीं करता। हो सकता है शुरू में सहानुभूति ही रही हो, फिर धीरे धीरे प्रेम अंकुरित हुआ हो। जैसे मैं भी तो अब धीरे धीरे तुमसे प्यार करने लगा हूँ, पर तुम्हारा प्यार लव एट फर्स्ट साइट नहीं था, ये तो तय है। क्योंकि जिस समय तुमने मुझे पहली बार देखा था, मैं इतनी टूटी फूटी अवस्था में था कि प्रेम होना संभव ही नहीं था। और रंजना, उसका प्यार कैसा था? वो मेरा पहला प्यार था अनु। ये बात राजेश ने पहले भी एक बार कही थी, पर आज तो उसका स्वर बहुत ही आर्त था। अनु भीतर तक हिल गई थी। अगले कुछ दिनों तक सोते जागते उठते बैठते उसके कानों में वही स्वर गूंजते रहते, रंजना मेरा पहला प्यार था अनु। आखिर एक दिन हिम्मत जुटाकर चाय की मेज पर उसने अपनी बात कही डाली। देखिए, जिस दिन आप मुझे छोड़ना चाहें मुझे प्लीज़ बता दीजिएगा, मैं उसी क्षण आपको आज़ाद कर दूंगी, बदले में कुछ मांगूंगी भी नहीं। एकाएक ये शहीदाना भाव किस लिए? उस दिन आपने कहा था कि रंजना मेरा पहला प्यार है, तो अब आपका पहला प्यार लौट आया है तो देखो, उनका स्वर अत्यंत कठोर हो आया। तुम मुझसे अगर ऊब गई हो तो किसी भी क्षण मुझे छोड़कर जा सकती हो, बहाने बनाने की ज़रूरत नहीं है। जी, मैंने तो ये सोचा था। क्या सोचा था? रंजना वापस आ गई है तो मैं उसके पास चला जाऊंगा। क्या फुटबॉल हूँ मैं जो कभी इस पाले में कभी उस पाले में लुढ़कता रहूँगा? तुम लोगों ने मुझे खिलौना समझ रखा है कि जब चाहा उठा लिया, जब चाहा फेंक दिया। तुम लोग मतलब? मतलब तुम और रंजना दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। रंजना क्या सोचती है, वो जब बुलाएगी तो मैं उसके पास दौड़ा चला जाऊंगा। एक समय था जब मुझे उसकी सख्त ज़रूरत थी। मैं तन और मन से लहूलुहान अस्पताल में पड़ा था। उसकी एक झलक के लिए, एक स्पर्श के लिए तरस गया था, पर वो नहीं आई। आई उसकी शादी की खबर। बस उसी क्षण सब कुछ जलकर राख हो गया। एक वो बेवकूफ़ है जो सोचती है कि बुझे हुए शोलों को हवा दे सकेगी, और एक तुम। प्लीज़ मेरी रंजना के साथ तुलना मत कीजिए, गाली जैसा लगता है। तो कृपा करके तुम भी इस तरह की उल जलूल बातें सोचना बंद करो। देख रहा हूँ हफ्ते भर से तुम्हारे दिमाग में यही बात घूम रही है, ना खुद चैन से जी रही हो ना मुझे जीने दे रही हो। आई से स्टॉप इट, नहीं तो सचमुच ही सब छोड़ छाड़ कर मैं कहीं निकल जाऊंगा। पहली बार अनु ने अनुभव किया कि ये व्यक्ति शरीर से अशक्त भले ही हो, पर इतना लिजलिजा नहीं है कि स्वाभिमान ही ताक पर रख दे। पहली बार उसे एहसास हुआ कि भावनाओं के आवेग में ही सही उसने सही व्यक्ति चुना है।
अभी आप सुन रहे थे मालती जोशी जी की कहानी जो बीत गई वो बात गई। आशा करती हूँ कहानी आपको पसंद आई होगी। अपने विचार ज़रूर लिखिएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।